ब्रेस्ट कैंसर कंफ्यूजन आराम से पहन कब साइज़ आपके फूल तक में दर्द हो तो मैं क्या पूरी बाप। Hey guys welcome back to my channel. So आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है bra के बारे में, panty के बारे में, क्योंकि जो हम लोग bra कौन सा ड्रेस के साथ कौन सा पहनते हैं या फिर कौन सा panty पहनना है, कौन सा इनवेयर हम लोग को पिक करना है, समझ में नहीं आता है, कंफ्यूजन होता है। और इस टॉपिक में वीडियो बनाने के लिए मेरी एक सिस्टर ने बोला था, तो चलो आज वीडियो आज बना ही रही हूँ और आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी। और जो लोग टीनेज है, स्कूल कॉलेज में भी पढ़ रहे हो, आप लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, because आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, तो क्लियर हो जाएगी। बट जो लोग चैनल पे न्यू हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी टंग टंग कर लो। और जो लोग बेल आइकन को अभी तक प्रेस नहीं किए हो, प्लीज़ कर लो, because मुझे डैशबोर्ड में दिखता है कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास नहीं जाता है, सो प्लीज़ कर लो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट जो हम लोग bra दिखाएंगे वो है T shirt bra. T shirt में क्या होता है कि प्लेन रहता है पूरा, तो लाइन दिखनी नहीं चाहिए, बहुत अच्छा नहीं लगता है, वो थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है। और मुझे जो वेयर वाला जो bra आता है वो बिल्कुल भी पसंद नहीं, इतना अनकंफर्टेबल रहता है, फिर ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ चुभ रहा है। तो मैं जो bra दिखा रही हूँ, एक मिनट में इस, इसको ना सेट कर लेती हूँ माइक को। अभी ना माइक को मैंने इधर सेट किया है, वॉइस थोड़ा सा डाउन होगा तो मैं थोड़ा सा चिल्ला चिल्ला के बोलूँगी, तो आपका जो फ़ोन का जो वॉल्यूम होगा उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। जो फर्स्ट bra है टी शर्ट के लिए, तो ये है जिवामी का bra. और हमेशा कोई भी bra लेते हो, अपना जो कप साइज है उसको हमेशा मेजर करना, घर पे ना नहीं होता है, शोरूम पे जाओ, एक बार ही जाओ, जाओ अच्छे से पहनो। वो लोग जो लड़की लोग रहती है, सबसे अच्छी बात है वहाँ पे सारी गर्ल्स रहती है, तो वो लोग आपके जो चेंजिंग रूम है खुद बाहर रहते हैं, फिर आपको पूछते हैं कि मैम आपका हो गया तो मैं अंदर आऊँ। वो लोग आके देखते हैं कि कहाँ पे कौन सा परफेक्ट चाहिए आपको, कौन सा साइज का चाहिए, इतना अच्छे से गाइड करता है ना, मतलब मुआ। पहले मैं ऑनलाइन खरीदती थी, समझ में नहीं आता, तो मेरा bra में बहुत ज़्यादा मैं अनकंफर्टेबल रहती थी, पर नाउ मैं हैप्पी रहती हूँ क्योंकि पहन के ही अच्छा कंफर्टेबल रहता है। सो ये है आपका T shirt bra. T shirt bra में क्या होता है, जो पैडेड है ना वो बहुत लाइट होना चाहिए, एकदम लाइट है, कोई भी यहाँ पे वेयर वेयर तार वार कुछ नहीं है, बहुत ही लाइट वेट है। और जो कप साइज है, आपका कप साइज पूरा यहाँ तक आएगा, क्योंकि आपको टी शर्ट bra जो पहनते हैं हम लोग ना, उसमें हम लोग को कप साइज को पूरा ना कवर करता है। तो टी शर्ट bra में पूरा एकदम कवर होगा ऊपर से लेके नीचे तक, और बहुत ही अच्छा सपोर्ट देता है। और आप पूरा दिन भी आप वेयर करके रखोगे तो आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील होगा।
और इसमें ना कोई भी कुछ मतलब तार वगैरह वो सारे चीज़ नहीं है। और इसका स्ट्रैप भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत एकदम सिल्की सा है, स्मूथ सा है। आप अपना हिसाब से आप थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लो। तो इस टाइप का जो bra होता है ये आप टी शर्ट में पहन सकते हो, जो आपको कप को फुल कवरेज दो। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि टी शर्ट का bra कौन सा पहनना चाहिए। तो ये अच्छा एक ऑप्शन है। एंड सेकंड है जो हम लोग वेस्टर्न सॉरी हम लोग जो इंडियन ड्रेस पहनते हैं, ब्लाउज पहनते हैं, तो क्या होता है ना, कई बार आ, कई बार क्या होता है कि थोड़ा डीप नेक होता है। तो डीप नेक अगर होता है तो bra का थोड़ा बहुत दिख जाता है। अगर हम लोग टी शर्ट बड़ा bra गलती से पहन लिया डीप नेक में, तो डीप नेक अगर आप पहन रहे हो तो इस टाइप का कप साइज आपको मिल, आ, मिल जाएगा आपको जीवामी से। ये भी मैंने लिया था, ये भी बहुत ही अच्छा है। और इसका कप का मैं बता रही हूँ, जैसे यहाँ तक आपका आता है टी शर्ट में, और जैसे आपका डीप नेक हो गया तो आपका आता है मिडिल से कप, और इतना अच्छा कवरेज देता है आपको, एकदम हग करके बॉडी में बैठता है, क्योंकि आप अपने साइज का अगर ले लोगे एकदम परफेक्ट साइज जो आपका है तो बहुत अच्छे से आपको कवर कर लेता है एंड आपका बॉडी हगिंग भी रहता है और बहुत कंफर्टेबल भी रहता है। तो इस टाइप का जो bra है वो आप डीप नेक जो भी पहनते हो ड्रेस में पहन सकते हो, ये बहुत अच्छा है। इसमें भी कोई लाइन नहीं दिखेगा क्योंकि कोई लाइन है ही नहीं, ये तो कपड़ा है, कोई लाइन वाइन कुछ नहीं है। तो इस टाइप का bra बहुत ही कंफर्टेबल रहता है एंड मैं हाईली रिकमेंड करूँगी क्योंकि ये ना बहुत अच्छा है। मैं कोई भी जब सूट पहनती हूँ, कुर्ती पहनती हूँ तो इस टाइप का मैं bra वेयर करती हूँ। तो ये हो गया। एंड जो जब जिम जाते हैं, जो बहुत सारा गर्ल्स है, थोड़ा सा हैवी ब्रेस्ट है, सपोर्ट चाहिए एंड पता भी नहीं होता है, हमको लगता है कि स्पोर्ट्स bra है, एक पहन लिया उसमें ही सब, नहीं। जिस दिन आपका कार्डियो रहता है, जिस दिन आप थोड़ा सा जंप करते हो, आपका बॉडी थोड़ा सा जंप करता है, या फिर आप बहुत ज़्यादा ट्रेडमिल में रन करते हो, तो उस टाइम पे आपका जो ब्रेस्ट है वो बाउंस होता है। तो एक तो अगर आप उसके लिए सपोर्ट नहीं दोगे तो आपको लूज हो, मसल लूज हो सकता है एंड आपको सपोर्ट भी नहीं मिलेगा, तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा आ, सामने में थोड़ा सा ऑकवर्ड फील कर सकते हो और वो अच्छा भी नहीं लगता है। और वो ब्रेस्ट के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, क्योंकि हमें अपना ब्रेस्ट का भी ध्यान रखना चाहिए कि टेक केयर करना चाहिए। सो आप इस टाइप का जो bra है पहन सकते हो जिस दिन आप थोड़ा सा जंप कर रहे हो या फिर जिस दिन आप कार्डियो कर रहे हो, तो दौड़ भाग थोड़ा सा ऊपर डाउन हो रहा है, तो ये आपका ब्रेस्ट को बहुत अच्छे से हग करके रखता है। बाउंस होता है जो, तो वो बाउंस नहीं होता है और आपको बहुत अच्छे से सपोर्ट देता है। इसका बेस्ट पार्ट है इसका जो पीछे का जो कवर है, ये आपको बहुत अच्छे से आपका जो बैक है उसको भी सपोर्ट देता है। कभी-कभी बैक में दर्द होता है तो वो नहीं होता है क्योंकि स्ट्रेट रखता है, ये बहुत अच्छे से सपोर्ट देता है। और नीचे में जो है वो भी बहुत अच्छे से सपोर्ट देता है एंड बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल है, तो इस टाइप का आप bra में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये देख लो। और ये आप एक आप एक नहीं, अगर आप जिम जाते हो तो आप एक या फिर दो आप रख सकते हो ताकि ऑल्टरनेट करके आप इसको पहन सको। और हमेशा जब भी bra लो, अच्छा ब्रांड का लो, थोड़ा सा पैसा लगेगा ठीक है, कपड़े में इन्वेस्ट करते हैं, कपड़े उतना पहनते नहीं है, पर ये तो bra है ना, ये तो हम लोग ज़्यादा वेयर करते हैं, रोज़ वेयर करते हैं, ताकि थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहेगा तो ठीक है, बट पहन के कंफर्टेबल तो फील करेंगे। और मैंने जैसे कि बोला कि आपको पता ही होगा अभी के टाइम पे ब्रेस्ट ब्रेस्ट कैंसर कितना हो रहा है, तो हमें अपना ध्यान तो रखना ही होगा। तो अच्छा चीज़ में इन्वेस्ट करेंगे तो अच्छा होगा। और ऐसा नहीं है कि bra अच्छा पहनने से ये सारे मसला जो है, जिसको जो होना होता है वो होता है, बट सावधानी बरतना हमारा हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि बॉडी तो हमारा है। तो जो भी हो ये आप ले सकते हो। और आप अगर सस्ते और टिकाऊ में चाहते हो तो आप ले, बट टी शर्ट के साथ भी ये जाएगा। ये है जूडियो का स्पोर्ट्स bra, तो ये ना जिम के लिए नहीं है, सच में बोलूँ ये जिम के लिए नहीं है। ये घर पे जब आप टी घर पे जो लोग, जैसे मैं अकेली रहती हूँ तो मैं bra नहीं पहनती हूँ, मैं ऐसे ही मतलब रहती हूँ। बट जो लोग फैमिली, सब तो अकेले नहीं रहते, सब तो जॉब नहीं करते हैं, तो फैमिली के साथ ही जो रहते हैं उन लोगों के लिए मैं बोलूँगी इस टाइप का bra ले लो। ये बहुत ही कंफर्टेबल है, पूरा दिन पहन के रखो, समझ में नहीं आएगा कि तुमने bra पहना है, ऐसा लगेगा तुमने bra ही नहीं पहना है। इतना कंफर्टेबल, इतना अच्छा, इतना मटेरियल अच्छा है। बट जूडियो में क्या है, चीज़ें लोगे उसके बाद रिटर्न नहीं होता है, मतलब ये इनवेयर रिटर्न नहीं होता है, तो वहाँ पे जो चेंजिंग रूम है वहाँ पे जाके अपना साइज एक बार देख लेना। और इसमें आप ले सकते हो, ये आप टी शर्ट में पहनो, घर पे पहनो, हाँ आराम से आप इसको वेयर कर सकते हो। तो ये एक चीज़ है। और इसका ना प्राइस मैं आपको बता रही हूँ, कहाँ गया, फोर नाइन नाइन का है। तो फाइव हंड्रेड में एक अच्छा मटेरियल का अगर चीज़ मिल रहा है, हमें इनवेयर मिल रहा है, तो क्यों ना ये आप परचेज कर सकते हो। और ये अच्छा भी है, तो इसलिए मैं ये रिकमेंड किया है। और जब आप जिस दिन आप जिम में जा रहे हो, जिस दिन आपका कोई भी कार्डियो नहीं है, नॉर्मल आप वेट ट्रेनिंग कर रहे हो, या फिर जो लोग जिम भी नहीं जाते, घर पे करते हैं, उन लोगों के अच्छा सपोर्ट के लिए इस टाइप का bra आप पहन सकते हो। ये आपका फुल टॉप की तरह, ये क्रॉप टॉप है एक्चुअली, ये bra है, पर अभी तो बहुत मतलब इतना अच्छा अच्छा कलेक्शन bra का है कि क्रॉप टॉप के हिसाब से भी पहन सकते हो। मैं बता रही हूँ क्यों, क्योंकि पीछे देखो आपका पीछे भी देखो, आई तो यहाँ पे पीछे भी आप देख सकते हो, तो ये बहुत अच्छा मतलब आपको सपोर्ट देता है, बहुत ही अच्छे से सपोर्ट देता है। और एक अच्छा bra ये है क्योंकि इसका ब्लैक वाला मैं पहनती हूँ और जिम में ही पहनती हूँ एक्चुअली मैं, तो जब मैं वेट ट्रेनिंग जिस दिन करती हूँ उस दिन मैं पहन के जाती हूँ, मुझे ये अच्छा लगता है। एज ए क्रॉप टॉप भी आप जैसे शर्ट वगैरह पहन रहे हो तो उसके साथ भी आप लोग पहन सकते हो। तो ये भी एक bra है जो कि अच्छा है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग bra जो होता है, bra कोई जैसे नेट टाइप जैसे ड्रेस होता है, पूरा नेट मेरे पास भी है, नेट टाइप जैसे ड्रेस होता है, उसके साथ अगर आप कोई सा भी जैसे इस टाइप का अगर bra पहनोगे बहुत गंदा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तो उस टाइम पे आपको पहनना चाहिए टॉप जैसा bra. तो ये जो है टॉप जैसा bra है, इसको आप पहन लो, उसके बाद अपना ड्रेस पहन लो। मैंने व्हाइट में दिखाया, मेरे पास दो तीन है, एक बेज कलर है क्योंकि वो बेसिक है, और एक ब्लैक कलर है क्योंकि मेरा ब्लैक ही ऐसा नेट टाइप टॉप है, एक वाइट मैंने रखा है। वाइट कोई भी ऐसा ड्रेस में अगर है तो अभी भी ज़रूरत नहीं पड़ा, तो इसलिए मैंने इसका टैग भी ओपन नहीं किया क्योंकि मैंने इसको यूज़ नहीं किया है। ब्लैक वाला मैं बहुत यूज़ करती हूँ। ये बेसिकली आपका जो नेट टाइप ड्रेस है उसके लिए ये इनवेयर बहुत अच्छा है ये। एंड नेक्स्ट ये भी एक बेसिक कलर है, ये जूडियो का ही है जो मैंने आपको दिखाई। ये घर पे बाहर में पहन सकते हो, बट ये जिम में मत पहनना, उतना अच्छा सपोर्ट नहीं देगा, ये कंफर्ट जोन में आ जाएगा। तो ये भी है। और जो लोग टीनेज है, टीनेज जो है वो घर पे आप लोग पहनोगे तो आप लोगों को कोई ज़रूरत नहीं, आप लोग ऐसे ही मार्केट में जाके कॉटन का सॉफ्ट ऐसे ही bra लेना। और ये पता है कब का है मेरा, ये मैंने लिया था शायद फर्स्ट ईयर में। फर्स्ट ईयर में मैंने इसको बाई किया था अपने पैसे से, जब मैं ट्यूशन पढ़ा, क्योंकि मैं तब हॉस्टल में आई थी और एडमिशन ही हुआ था मेरा। एंड मैंने उस टाइम में एक बच्चे को ट्यूशन पढ़ाती थी, वो मेरा फर्स्ट इनकम था। तो फर्स्ट टाइम मुझे जब पैसा मिला था तो मैंने <laughs> अपने लिए ये इनवेयर लिया था, ये मैंने रख दिया था क्योंकि इसके साथ में थोड़ा सा इमोशनल अटैचमेंट है। तो जो भी है, अभी तो ये छोटू हो गया है, मैं अभी तो पहले जैसी उतनी पतली तो रही नहीं, तो ये वाला आप ले सकते हो, कंफर्टेबल है, घर के लिए एकदम बेस्ट है। तो जो मेरे टीनेज में मेरे छोटी छोटी जो बहनें हैं, ये आप लोगों के लिए है, तो आप लोग ले सकते हो। और जो ट्यूब टॉप है, ट्यूब टॉप में आप इस, अगर आपका हैवी ब्रेस्ट नहीं है एंड आप मीडियम टाइप हो या फिर जो लोग टीनेज है उनके लिए ट्यूब टॉप में इस टाइप का ट्यूब टॉप आप पहन सकते हो, आप लोगों के लिए बेस्ट है जो लोग टीनेज है। एंड ये इसका दो कलर मेरे पास है, यस।
एक वाइट है और एक ब्लैक है, ये कॉटन का ही आता है और इसमें भी अच्छा सपोर्ट मिल जाता है क्योंकि मैं पहनती हूँ और मुझे उतना हैवी सपोर्ट नहीं चाहिए होता है। सो ये बहुत सारा ऐसा ड्रेस होता है जिसके साथ ये अच्छा लगता है। जैसे कि मैंने अभी जो ड्रेस पहना है, ये ट्यूब टॉप जो है, ट्यूब टॉप के साथ भी आप वेयर कर सकते हो या फिर जो ट्यूब ड्रेस होता है। आज जो मैंने टॉप पहना है, इस ये जो ट्यूब टॉप है, इसमें जो मैंने bra वेयर किया है कोई स्ट्रैप नहीं है क्योंकि मैंने इस टाइप का bra पहना है। इस टाइप का जब ड्रेस पहनते हो आप तो आपको सपोर्ट भी चाहिए होता है एंड आपका अगर हेवी ब्रेस्ट भी है तभी भी आपको अच्छे से सपोर्ट मिल जाएगा इस टाइप का bra में। इसमें कोई भी स्ट्रैप नहीं होता है, कोई भी लाइन नहीं होता है, कोई एकदम हल्का पैडेड होता है, बहुत ही कंफर्टेबल होता है एंड बहुत अच्छे से आपको सपोर्ट मिलेगा तो आपको कॉन्फिडेंस भी रहेगा। और इस टाइप का ड्रेस भी आप पहन सकते हो, जैसे कि लॉन्ग ड्रेस हो गया, जैसे कोई भी जो आपको जो ट्यूब ड्रेस में आता है तो उस टाइप का ड्रेस में आप ये पहन सकते हो। तो आपके पास ऐसा तो होना चाहिए। मेरे पास तीन कलर है, ब्लैक है, वाइट है और बेज कलर है। ब्लैक तो मैंने खुद पहना हुआ है, ये है, और वाइट वाला मैंने क्लीन करने दिया है। और कोई भी, और एक टिप्स, कोई भी जब bra आप ऐसे वॉशिंग मशीन में या फिर ऐसे सबके साथ लॉन्ड्री में मत देना, क्योंकि आप अगर अच्छा क्वालिटी का bra ले रहे हो तो जो शैम्पू करते हैं हम लोग, वो शैम्पू या फिर आपके घर पे अगर इजी हो, इजी हाँ इजी एरियल का जो लिक्विड टाइप का जो आता है वो जो कपड़ा धोने के लिए, उसको पहले बकेट में रखना, उसके बाद अच्छे से उसको पानी को मिक्स करने के बाद ये सारे अपने bra जो है उसको अच्छे से दस मिनट तक उसको सोक करके रखना। उसके बाद नॉर्मली ऐसे ऐसे, क्योंकि इसको घसना वसना तो है नहीं, आपके पास इतना डर्ट तो नहीं होता है, जस्ट हम लोग पहनते हैं स्वेटिंग वगैरह रहता है उसको रिमूव करने के लिए। उसके बाद इसको अच्छे से धूप में मत सुखाना, क्योंकि धूप में अगर सुखाओगे तो ये जो सिलिकॉन के जैसा कुछ है जो भी है सपोर्ट के लिए है, ताकि स्किन में अच्छे से सपोर्ट रहे, तो ये ख़राब हो जाता है। तो ये सारे चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखना जब भी आप अपना bra वॉश करोगे। एंड आपके पास जैसे मेरे पास है, आ, मैंने एक बैग में मैंने स्ट्रैप बहुत सारा लेके रखा है, मेरे पास बहुत सारा स्ट्रैप है, जैसे कि बेज कलर हो गया है, ब्लैक हो गया है, और बहुत सारा गर्ल्स मैंने देखती हूँ जो इस टाइप का जो bra होता है स्ट्रैप को ये वाला स्ट्रैप पहनते हैं, बट स्ट्रैप ये वाला ठीक है मेरे पास भी है, पर जैसे कि अभी मेरे पास ऐसे कोई दिख नहीं रहा है, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ ऐसा कोई दिख नहीं रहा है। अगर ये लगा कि मैं पहनती हूँ ना तो ये फिर भी थोड़ा दिखता है। अभी तो चलो बाल वाल मैंने रखा है ऐसा, तो ये दिखता है। आप चाहो तो अगर बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट की ज़रूरत हो तो इस टाइप का भी स्ट्रैप आप लगा सकते हो अपने bra में, क्योंकि ये उतना दिखता नहीं है। डे के डे में फिर भी थोड़ा दिख जाएगा, पर नाइट के टाइम पे उतना ज़्यादा दिखता नहीं है। तो मैंने अपने लिए कुछ बेसिक सा कलर है जो मैंने स्ट्रैप रखा है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब जब ज़रूरत होता है तब मैं अटैच करके पहन लेती हूँ। तो ये ऐसे ही मैं एक पाउच में रखती हूँ अपना सारे स्ट्रैप को, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाता है। और एक bra है जो कि थोड़ा सा अगर आप पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मैं तो रिकमेंड यही करूँगी, क्योंकि बहुत अच्छा है। इसका वाइट वाला मैं पहनती हूँ, इसका सिर्फ देख लो, इसका कोई लाइन वाइन कुछ नहीं है, सॉफ्ट मटेरियल है ये। और ये वाला bra मैंने लिया था क्योंकि ये इसलिए मैंने लिया था क्योंकि ये bra आप ट्वेंटी फोर सेवन वेयर कर सकते हो। इस bra में आपको फील नहीं होगा कि अपने bra वेयर करके रखा है, और ये बहुत अच्छा सपोर्ट देता है। और ये टी शर्ट, कुर्ती, सलवार सूट जो भी आप पहनो, जो कि थोड़ा सा मतलब उतना डीप नेक ना हो ऑफिस में, या फिर आपका जो भी शर्ट होता है, तो ज़्यादातर ये bra आप पहन सकते हो। मेरे पास ये वाला ये वाला तो न्यू है क्योंकि ये ब्लू कलर का है, बेसिक कलर है, और वो मैं ऑफिस में जाती हूँ क्योंकि ऑफिस में ज़्यादातर मैं शर्ट पहनती हूँ या फिर टी शर्ट पहनती हूँ, तो उसमें मेरे को लगता है मैं पूरा दिन अगर आठ नौ घंटा मैं काम कर रही हूँ सीट में बैठ के, तो मैं थोड़ा सा कुछ कंफर्ट ही पहनूँ, तो ये वाला मैं पहनती हूँ। और इसका प्राइस मैं बता देती हूँ, इसका प्राइस ज़्यादा भी नहीं है, सोलह सौ, मतलब पाँच रुपया कम सत्रह सौ। तो ये bra भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, कंफर्ट में रहना है तो ये भी आप ले सकते हो। और आपको कुछ चीज़ें अपने पास रखनी है, जैसे कि आ, बहुत सारा ऐसा होता है ना, निपल शो होता है, तो ऐसे ही आपको पैड मिल जाएगा, तो ये पैड को भी आप रख सकते हो। उसके बाद अगर आपको ज़रूरत होगा तो आप पैड को अपना सेट करके घर से निकल सकते हो। तो दूस दो टाइप का मेरे पास पैड है, ये वाला ये ऑन ऑन करके है और ये बड़ा पूरा सेट है, ये सेट है, ये भी आप अपना अच्छे से सेट करके आप जा सकते हो। एंड और एक है कि निपल, जो निपल कवर होता है, मैं साइड में लगा दूंगी। मेरे पास एक था पर पता नहीं कहाँ पे खो गया है, उसका बॉक्स तो मेरे पास है पर वो सिलिकॉन है ना, कल मैंने पहना था, मैंने कहाँ रखा उसको समझ में नहीं आ रहा, तो मैं साइड में लगा दूंगी। और पीछे से जो ड्रेस होता है जिसमें कोई बैक में कुछ होता नहीं है, पूरा एकदम ओपन रहता है, तो उस टाइप के ड्रेस के लिए आपको इस टाइप का bra लेना है। तो इस टाइप का जो bra होता है, ये स्टिक, ये स्टिक होता है इसमें, जैसे अच्छा खासा स्टिक होता है, ये ऐसा पील करोगे एंड then ये चिपक गया। आ तो उसके बाद यहाँ पे भी कुछ यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए दिया हुआ है डोरी टाइप। तो इस टाइप का जो bra है वो आप पहन सकते हो। बैकलेस अगर कोई ड्रेस पहनता है या फिर कोई ब्लाउज पहनता है या फिर कोई घाघरा चोली, कोई भी ड्रेस हो जिसका बैक में कुछ ना हो, बैकलेस हो, उनके लिए परफेक्ट bra है, क्योंकि इतना अच्छे से सपोर्ट देता है। मैं ज़्यादातर ब्लैकलेस कुछ पहनी नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास है नहीं और कभी पहनी भी नहीं हूँ, बट मैं ट्राई करूँगी, जब करूँगी तभी मैं पहनूंगी। तो इस टाइप का मेरे पास हर एक चीज़ है, क्योंकि लेके रखना होता है ना, कब क्या इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ जाए। तो ये bra भी बहुत अच्छा है उन लोगों के लिए जो लोग बैकलेस पहनते हैं और कोई टेंशन भी ना रहे। और एक ड्रेस है, ये भी बैकलेस के लिए है बहुत सारा, जैसे कि ये बैकलेस के साथ साथ फ्रंट में कोई कोई ड्रेस अभी आ, मैं तो वो पहनते मतलब पहनूंगी नहीं, मतलब वो होता है पूरा एकदम फ्रंट ओपन रहता है, लाइक यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक पूरा ओपन होता है, जस्ट आपका जो बुप्स होता है वो आपका कवर रहता है। तो उस टाइप के लिए आपको इस टाइप का bra का जो bra है वो पहनना पड़ेगा। इसको bra बोलते हैं फिर टेप bra बोलते हैं, मुझे पता नहीं है, रुक जाओ। अच्छा, विजिबल पुशअप bra, मतलब पुश करने के लिए पुशअप bra है, तो इसको भी स्टिकर रहता है, ऐसे चिपकाओ, पूरी बाप रे अच्छा खासा इसका तो ये है स्टिक है। तो ऐसे ही इसको पुश किया जाता है, पर स्टिक कर दो तो ये भी बहुत अच्छा सपोर्ट देता है। तो जो लोग उस टाइप का ड्रेस पहनना चाहते हो आराम से पहन सकते हो और कोई भी मतलब टेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि आपको अच्छा खासा सपोर्ट भी देगा, कंफर्ट भी रहेगा और कॉन्फिडेंस से आप पहन भी सकते हो। तो इस टाइप का bra आपके पास होना चाहिए। या फिर देखो, मैं ये सब उस टाइप का bra भी आई मीन ड्रेस नहीं पहना, पर मैंने ये सारी चीज़ थोड़ा लेके रखी हूँ, कब कौन सा ड्रेस में ज़रूरत पड़ जाए। पर वैसे तो ड्रेस है नहीं, पर ज़रूरी थोड़ी ना है कि एकदम पूरा फ्रंट ओपन रहेगा तभी मैं इसको पहन सकती हूँ। जैसे कि मैं ट्यूब टॉप पहने, इसमें भी पहन सकती हूँ मैं, तो ये भी एक है। और एक टेप टेप होता है, जैसे कि यहाँ से लगा लो, कैंची में काट दो, फिर यहाँ से लगा लो, कैंची में काट दो, वो जैसे पट्टी जैसा होता है, तो वो एक टेप होता है, मैं साइड में लगा दूंगी, तो उस टाइप का भी आप पहन सकते हो। तो उसको बोलते हैं बूप टेप, तो वो भी आप पहन सकते हो। एंड आप अगर थोड़ा सा पैसा और इन्वेस्ट करना चाहोगे तो आप इस पे इन्वेस्ट कर सकते हो, पर ये थोड़ा एक्सपेंसिव है, तो ये मैं उतना बोलूँगी नहीं, क्योंकि जो लोग कॉलेज स्कूल गए, जो लोग जॉब वॉब नहीं करते, ये लोग ये एक तो एक bra का दाम है साढ़े तीन हज़ार समथिंग दाम है, तो ये उतना रिकमेंड नहीं करूँगी। बट ये कंफर्टेबल तो ऑफकोर्स है, इतना दाम लेगा तो कंफर्टेबल होगा। जो नेट वाला जो ड्रेस मैंने दिखाया था उसमें भी आप इस टाइप का टॉप जैसा bra पहन सकते हो, जैसे कि यहाँ पे भी पैडेड है, यहाँ पे भी पैडेड है, तो ये भी आपको अच्छा कंफर्ट दे देता है और सपोर्ट दे देता है। और जो आप नेट वाला जो टॉप है वो भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वो तो विजिबल होता है ना, तो ये इसमें भी आपको सपोर्ट दे देता है। तो यह मैं आई थिंक मैंने सब कुछ दिखा दिया है। और मैं क्या दिखाऊं, लास्ट जो चीज़ है वो है panty. Panty में बहुत टाइम ऐसा होता है कि panty का जो लाइन है वो भी दिखता है, तो panty का लाइन अगर नहीं दिखाना चाहते हो तो इस टाइप का भी panty पहन सकते हो जिसका कोई लाइन ही नहीं है। Panty पहन सकते हो, ये भी बहुत सॉफ्ट है, कोई लाइन नहीं है और ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। और ये भी मैंने जूडियो से ही लिया था, तो इसका प्राइस तो अभी नहीं है। तो जो भी हो ये सारे प्रोडक्ट मैंने आप लोगों को दिखा दिया। सो आई होप आज का जो वीडियो है, कौन सा ड्रेस के साथ कौन सा अंडरवेयर पहनना है, कौन सा bra पहनना है, तो आप लोगों को ये सारी चीज़ समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी समझने में कोई भी प्रॉब्लम हुआ होगा, कोई बात नहीं है, आप लोग कमेंट में मुझे बताना। कभी कोई और वीडियो में मैं और अच्छे तरीके से आप लोगों को समझाऊंगी ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। सो गाइज आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। I hope आप लोगों को आज का वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल रहा होगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE कर दो, SHARE कर दो, SUBSCRIBE ज़रूर करना और मुझे ढेर सारा प्यार देना। और फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। और मेरी जितनी भी सारी सिस्टर ये वीडियो देख रही है, अपना ख्याल रखना, अच्छे से रखना, बाहर का माहौल कुछ अच्छा नहीं है तो फूक फूक पे कदम रखना। बट ऐसा भी नहीं है कि डर के मारे घर पे जाके बैठ जाओ, बहुत स्ट्रांग हो, हम सब कोई बहुत स्ट्रांग है, बट थोड़ा सा स्मार्टली चीज़ों को करना होता है, that's it. And डरना किसी से नहीं है क्योंकि एक नारी सब पे भारी, ये चीज़ ज़रूर याद रखना। चलो फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत सारा प्यार, बाय।